राजस्थान भारत से अलग है क्या? या आप भारत के अलग अलग राज्यों के प्रधानमंत्री हैं कि भारत के प्रधानमंत्री हैं? अभिनय में जब थे तो लगातार सी टू प्लस फिफ्टी के फॉर्मूले से ये कह रहे थे किसानों की आय को हम दोगुनी करेंगे। किसान सम्मान निधि छह हजार का अभी तक पेंडिंग है। क्यों पेंडिंग है? अब तक लोगों के खाते में पैसा क्यों नहीं गया है? छह छह महीने तक क्यों रहता है लंबित? MSP MSP कब का है? उन्नीस का है। उन्नीस के फॉर्मूले से इनके द्वारा किया गया है। जो प्रधानमंत्री हैं उनको अपने विषय में तपस्या के संदर्भ में जानकारी सही था तपस्या या गलत था, सालों लग जाता हो तो वह व्यक्ति किसानों के हित में कितना काम कर पाएगा? वो झांसा राम है। लोगों के वोट को, भोली भाली किसानों को, देश के आम आम तमाम जनता के वोट को लेकर के ये प्रधानमंत्री बन गए हैं। लेकिन एक वादा कोई है, एक काम हमको नरेंद्र मोदी जी का बता दीजिए जो जो जनहित में रहा हो। सरकारें पहले भी थी ना बिहार में, हम लोग जब सरकार में नहीं थे तो सरकारें चल रही थी ना, रोजगार का कुछ आता पता भी था बिहार में क्या?
नमस्कार, आप देख रहे हैं the activist news और आपके साथ मैं हूं रिया सुमन। देखिए, लगातार बिहार में यात्रा शुरू हो चुका है क्योंकि अब इलेक्शन भी आने वाला है 2025 और 24 का, तो कहीं ना कहीं तैयारी जोरों से चल रही है। इसको लेकर आज हम बातचीत करने के लिए आ गए हैं राष्ट्रीय जनता दल के अभी प्रदेश अध्यक्ष हमारे किसान प्रकोष्ठ हैं चंदन कुमार जी, जिनसे हम बात करेंगे कि एक यात्रा निकलने वाला है और उस यात्रा में किसान को लेकर ही बातचीत होगी, किसानों के हित में बात होगी और जो किसान के संदर्भ में जो सामने जो चीज़ें सामने आएगी उसको निपटारन किया जाएगा। तो इन सब चीज़ों को लेकर हम बातचीत करेंगे। चंदन जी, जो यात्रा निकलने वाली है वो किस तरह से निकलेगी, कहाँ से स्टार्टिंग होगी?
अभी जो हम लोगों का यात्रा है वो मोती बेतिया, ये बेतिया से शुरू होने वाला है। बेतिया से में 28 को है, 29 को मोतिहारी में है, 30 को बघा में है, एक को शिवहर में है, दो को सीतामढ़ी में है। इसी तरह से कई चरणों में है। और हम लोग किसान के बीच जाएंगे, तमाम लोगों के बीच जो भी समस्याएं हैं उस समस्याओं को सुन करके, समस्या सुनने के पश्चात अभी आप देख लीजिए किस प्रकार से अभी एक सबसे बड़ा चीज़ नरेंद्र मोदी जी का स्टेटमेंट है, आप लोगों ने भी देखा होगा। चुनाव पांच राज्यों का है जिसका रिजल्ट तीन दिसंबर को आना है। उसमें उन्होंने कहा राजस्थान में, इस बात को आपको भी मालूम होगा, गेहूं की जो खरीदगी है वो इकतीस सौ रुपये में करी जाएगी। तो हमारा यह कहना है कि राजस्थान भारत से अलग है क्या? या आप भारत के अलग अलग राज्यों के प्रधानमंत्री हैं कि भारत के प्रधानमंत्री हैं? नरेंद्र मोदी जी से मैं पूछूं, ये अराजकता की स्थिति क्यों पैदा करना चाहते हैं?
वहाँ अगर इकतीस सौ में खरीदने की बात हो रही है तो बिहार में भी उस तरह का हो। और जब 2017 में इन्होंने एक चिट्ठी जारी करके बाकायदा इन्होंने बोनस देने पर रोक लगा दिया सभी राज्य सरकारों को। ठीक है, अपने जगह अपना कर लेते, जहाँ बीजेपी शासित राज्य है वहाँ तो इन्होंने किसानों के लिए कुछ नहीं किया। जब ये गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो लगातार किसानों के हित में इतना हिमायती बनने का अभिनय कर रहे थे। वास्तविकता तो सब लोगों को पता चल गया कि अभिनय में जब थे तो लगातार सी टू प्लस फिफ्टी के फॉर्मूले से ये कह रहे थे किसानों की आय को हम दोगुनी करेंगे। अगर सी टू सिर्फ लागू कर दिया जाए और वर्तमान दर के हिसाब जो लागत दर है किसानों का, अभी जो वर्तमान दर है, ये MSP, MSP कब का है? उन्नीस सौ चौंसठ का है। उन्नीस सौ चौंसठ के फॉर्मूले से इनके द्वारा किया गया है। अभी आप नौकरशाहों का देख लीजिए, नौकरशाहों जैसे प्राथमिक शिक्षक वगैरह है, इनके वेतन में जो वृद्धि हुई है 320 फीसदी का वृद्धि हुआ है। मैं आंकड़ों से बात कर रहा हूँ। और कृषकों के जो फसल हैं किसानों का, उसमें मात्र उन्नीस फीसदी का आज़ादी के बाद वृद्धि हुआ है। आप समझ लीजिए कि हम लोगों को, इन लोगों को उन्नीस फीसदी और नौकरशाहों का तीन सौ बीस फीसदी, अढ़ाई सौ से लेकर के तीन सौ बीस फीसदी। हम चाह रहे हैं कि हम लोगों का, किसानों का पचास फीसदी भी तो कम से कम वृद्धि किया जाए।
एक तरफ narendra modi का बयान आता है कि वो किसानों के हित में काम करे, लगातार जब आंदोलन पहले चलता था, पहले के अगर नजरिए से देखा जाए तो किसानों को किस तरह से मारपीट किया जाता था, उनको दबोचा जाता था, दबाया जाता था। और जिस तरह से आप भी देख रहे हैं बिहार में लगातार सुखाड़ की व्यवस्था बनी हुई है, क्योंकि किसान भी महामारी भी है और ऐसे में बेरोजगारी भी है। और narendra modi दावेदारी के साथ कह रहे हैं कि हम सुखाड़ का पैसा दे रहे हैं, तो हम इस चीज़ का पैसा दे रहे हैं, तो हम कृषि का पैसा दे रहे हैं। आप कह रहे हैं कि ये सब कुछ व्यवस्था ही नहीं है।
कहाँ कहाँ आप एक किसानों, कृषकों को मिला ला करके अपने चैनल के माध्यम से कहलवा दीजिए, किसान सम्मान निधि छह हजार का अभी तक पेंडिंग है। क्यों पेंडिंग है? अब तक लोगों के खाते में पैसा क्यों नहीं गया है? छह छह महीने तक क्यों रहता है लंबित? इसलिए रहता है लंबित। अब उन्हीं को बताना चाहिए बीजेपी वाले लोगों को, लंबित रखने का क्या कारण है? फिर लंबित के बाद जो दिया जाता है पैसा, क्या डील होती है? सब जगह अराजकता की स्थिति है। सारे लोगों के का कमीशन बंधा हुआ उनके सारे अधिकारियों को, और वहां पर सब लेकर के सारा पैसा अमित शाह के खाते तक और लोगों के खाते तक सब पहुंचता है। उसके बाद ही किसान सम्मान निधि इन लोगों को दिया जाए। आप देख लीजिए कि किसानों की प्रतिदिन जो दैनिक आय है कृषक कृषि के क्षेत्र से प्रति परिवार सत्ताईस रुपया है। सत्ताईस रुपया में हमको बताइए मिनिमम परिवारों की जो संख्या है वो पाँच लोगों की, छह लोगों का है। अगर वृद्ध माता पिता हैं, पुत्र हैं, उसके बाद पुत-, पुत्र पुत्री जो है, जो दायरा है एक दो बच्चे का, उसके आलोक में सत्ताईस रुपया में पठन पाठन की स्थिति, उनके स्कूल जाने का, उसमें कहाँ से कहीं सही से संभव है? उस कारण से लगातार किसान आत्महत्या को मजबूर हो रहे हैं। आत्महत्या का जो रिकॉर्ड है, जो सूची में सबसे ऊपर शुमार है, वह बीजेपी शासित राज्यों का नाम है। उसके बाद बिहार की स्थिति, भारत की स्थिति, तो ये तमाम 700 किसानों की शहादत गई, शहादत हुई। इन्होंने क्या कहा कि हम रिपील करते हैं, हमारे तपस्या में शायद कमी रही। तो आपके जो प्रधानमंत्री हैं उनको अपने विषय में तपस्या के संदर्भ में जानकारी सही था तपस्या या गलत था, सालों लग जाता हो, तो वह व्यक्ति किसानों के हित में कितना काम कर पाएगा। ये तो देश का जनता और हम लोग सब लोग समझ ही रहे हैं कि ये सिर्फ झांसा राम, इनका नाम जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री लालू प्रसाद जी ने दिया था, वो झांसा राम है। लोगों के वोट को, भोली भाली किसानों को, देश के आम आम तमाम जनता के वोट को लेकर के ये प्रधानमंत्री बन गए हैं। लेकिन एक वादा कोई है, एक काम हमको नरेंद्र मोदी जी का बता दीजिए जो, जो जनहित में रहा हो।
अभी जिस तरीके से आप ये सब चीज़ों को जो बोल रहे हैं, ठीक है, महागठबंधन अब स्वाभिमान किसान यात्रा निकाल रही है और अभी तो फिलहाल ठंडी है तो लोग उतना महामारी नहीं झेल रहे हैं, लेकिन जब गर्मी होती है, जहाँ गांव में पानी नहीं मिलता है, वो बताइए कि वो कैसे अपना जमीन को उपजाऊ बना रहे होंगे। उस टाइम भी किसी तरह का यात्रा नहीं निकलता, ना ही महागठबंधन गांव-गांव जा जाकर इस चीज़ों को देखती है और ना ही तो फिर बीजेपी वाले, तो फिर इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, ये तो अमित शाह से आप लोगों को पूछना चाहिए ना। उसने जाकर के क्या कहा था पूर्णिया में कि जोन वाइज, प्रमंडल वाइज मेरा कार्यक्रम होगा बिहार। लगातार बिहार जब से महागठबंधन की सरकार बनी है और आदरणीय हमारे नेता लालू जी का जब आह्वान हो चुका है पूरे भारत में एकजुट हो विपक्ष के लोग, तब से लगातार बिहार के दौरा पर ही उनके सारे नेता, कभी जेपी नड्डा, कभी सारे लोग, राष्ट्रीय सारे लोग का आना हो रहा है। तो सारे लोग ये बताएं कि आखिर किसानों के भलाई को लेकर के चौहत्तर दशमलव छः छः अभी जो प्रकाशित जनगणना में जो आई है, जो संख्या है किसानों का, उसके लोग के भलाई के लिए इन्होंने क्या किया है अब तक, ये तो अमित शाह को बताना चाहिए ना। इन्होंने कहा कि प्रमंडल वाइज हम जब जाएंगे तब हम लोगों की समस्या को हमको सुनने में आसान होगा और समस्या से निजात दिलाने में भी हमें आसानी होगी। तो गांव-गांव तक बिजली नहीं पहुंची तो किसका, इसके लिए कौन दोषी है? ये तो निश्चित रूप से जो इनका वादा था,
बिजली का दर भी तो इतना महंगा हो गया, पहले दो रुपया तीन रुपया करके यूनिट लिया जाता था, अब सात आठ रुपये यूनिट लिया जा रहा है, तो गरीब कहाँ जाएगा, किसान कहाँ जाएगा?
वही तो मैं कह रहा हूं कि एक वादे इनके बता दीजिए नरेंद्र मोदी जी का कि पूरा हुआ हो प्रधानमंत्री के पश्चात। दो करोड़ प्रतिवर्ष युवाओं को रोजगार, पंद्रह लाख खातों में स्मार्ट सिटी, कहाँ कुछ तो कुछ कुछ पता नहीं चल पाया ना अब तक। तो तो कुछ हुआ नहीं है, सिर्फ खोखले वादे रहे। और हम लोग इन लोगों के विरोध, अब हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी जी, सरकारें पहले भी थी ना बिहार में, हम लोग जब सरकार में नहीं थे तो सरकारें चल रही थी ना, रोजगार का कुछ आता पता भी था बिहार में क्या है? लेकिन जब से माननीय तेजस्वी जी आए हैं बिहार में, सरकार में हम लोग शामिल हुए हैं, लगातार हमने जो वादे किए हैं युवाओं के लिए खास करके, उन सारे वादों को एक के बाद एक न केवल पूरा कर रहे हैं, बल्कि पूरा वादों से अधिक काम करने के लिए हम लोग को की आतुरता है। तो इस तरह का करे, एक वो तो प्रचार मंत्री रहे हैं, प्रधानमंत्री कम।
अच्छा, जाते जाते एक लास्ट खबर आ, कि आप अभी गांव-गांव जाकर जो स्वाभिमान यात्रा निकालेंगे तो कैसे किसानों का निपटारन करेंगे, कैसे बातचीत करेंगे, आप लोग का क्या कुछ रहेगा?
नहीं, हमारा एकदम है कि सीधा कि इन लोगों जब तक मोदी सरकार नहीं चाहेगी कृषकों के लिए हम कुछ नहीं कर पाएंगे। राज्य सरकारें बहुत कुछ नहीं कर पाए, बहुत कुछ संभव नहीं है। आप देख लीजिए, इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि हम लोग जो बोनस देते थे लोगों को, मतलब कृषकों को देते थे, राज्य सरकारें देती थी, उस पर भी narendra modi जी की सरकार ने उस पर प्रतिबंध लगाने का काम किया है। MSP उन्हीं को तय करना है, MSP कानूनी दर्जा उन्हीं को देना है। सी टू प्लस फिफ्टी के फॉर्मूले से सारा जो दायरा है ये उन्हीं के अंदर है। हम लोग तो बहुत कुछ कर नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी जो हम लोगों से होने लायक रहेगा उन चीज़ों को हम ऑन स्पॉट करेंगे। जो कैबिनेट से पास कराने की स्थिति रहेगी उन पर हम बैठ करके फिर विचार उपरांत उस पर हम किसान कृषकों के हित में जो भी कठोर से कठोर निर्णय लेने होंगे हम हम लोग लेने का उस आलोक में काम करेंगे।
देखिए, महागठबंधन एक बड़ा ऐलान कर चुकी है कि जिस तरीके से किसानों के हित में अब काम करेगी और किसानों से जाकर फेस टू से फेस बात होगा कि किसानों को क्या परेशानी, क्या प्रॉब्लम है, कैबिनेट से क्या ज़रूरतें हैं जो पूरी की जा सकती है और किसान तक और क्या-क्या चीज़ें हैं जो अभी तक जो सुविधा का लागू नहीं उन लोगों तक हुआ है, वो सभी चीज़ों को देखा जाएगा। ऐसे ही तमाम अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। अगर इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।